हेलो स्टुडिंट्स तो वेल्कम टू नेक्स लेक्ट्चर ओफ मेकेनिकल प्रोपर्टिज फ्लूइट्स इस लेक्ट्चर में हम लोग पास्कल्स लॉप पढ़ेंगे उसका हाइड्रोलिक लिफ्ट का एक अप्लिकेशन पढ़ेंगे वह रिप्रेक्स में जो तुमने पढ़ हुए हड्रोलिक ब्रेक्स के बारे में वह तैक्स काफी इंट्रेसिंग लेक्शर हने थेल्कष देखना है अप लोगों को तो आप committee पूरे वो पूरे क्लियर हो जाएंगे so let us just start with what is Pascal's law so statement the pressure applied at any point of an enclosed fluid okay at rest is transmitted equally and undiminished to every point of the fluid and also in the walls of the container provided the effect of gravity is neglected okay बहुत importantly याद रखना है यहाँ कि gravity का effect निगलेक किया है पहले statement अच्छे से पढ़ लेते फिर एक एक point में इसको तोड़ तोड़ के समझते the pressure applied at any point याने कोई भी point पे अगर तुमने ऐसे tube के अंदर imagine करो tube के अंदर एक liquid भरा हुआ है अगर तुम उसके कोई भी एक point पे अगर pressure apply करोगे तुम apply करो the pressure applied at any point of an enclosed fluid याने वो किसी tube में या किसी बंद चीज में अगर liquid है तब that pressure is transmitted equally and undiminished equally याने उतना ही undiminished याने कम न होते हुए वो pressure कम नहीं होगा कहां पे to every point of the fluid and also on the walls of the container ओके आगे बताऊंगा मैं तुमको diagram पे से समझा दूंगा ओके clear तो explanation समझने के लिए पहला point consider a vessel with 4 arms A, B, C and D having different cross sectional areas याने A का cross sectional area A1 है B का cross sectional area 2A1 है C का cross sectional area 3A1 है D का cross sectional area A1 by 2A याने A के multiple में A1 के multiples में respectively filled with incompressible fluid and fitted with frictionless water tight piston liquid कैसा fill क्या हुआ है उसके इंदर incompressible और जो piston लाया आगा है piston वो piston कैसा है? frictionless है water tight है डाइग्राम या इस तरीके से देखो A1 का area A A2 का area twice A याने A1 से double A3 का area thrice A sorry C का area thrice A और D का area A1 by 2 ऐसा और सभी पे piston लगाए हुए यह piston है यह जो चीज दिख रहे है न इसको मैं अलग color से बता देतो यह जो चीज है यह जो फे भी और यह चीज्डी के देते हैं इसे हर वह फेस्टन हो यह जो बाला यह क्री और यह बड़ी पेस्टन लगाए आपने पे एफ फोर्स लगा लगाया और और फोर्स है आपने लगाया बाकी बेसे यह लगाया आपने लगाया initially the enclosed water is at rest now suppose that piston A is pushed down with force F1 so that the pressure exerted on it on the fluid by it on the fluid is PA which is force applied याने F1 upon area याने A1 pressure का तो formula है ना force upon area force कितना अपलाई कि आपन ने F और area कितना है ओके F1 लिखेंगे हम लोग यहां पर F1 लिख देंगे area कितना है उसका A1 ओके clear यहां पर सब जगा F1 लिख देंगे आपन ठीक है now it is found that ऐसा पता चला यह observations एक्सपर्मेंट है the pistons B, C and D can be prevented from moving backwards only if forces 2 F1, 3 F1 and F1 by 2 are exerted on them okay क्योंकि क्या होगा जब हम लोग इसको pressure exert करेंगे तो यह पीछे जाएगा यह भी पीछे जाएगा यह भी piston पीछे जाएगा पीछे जाएगा तो अगर तुमको उसको पीछे नहीं जाने देना है उसको रोकना है that can be prevented from moving backwards उनको पीछे नहीं जाने देना है तो वो जो piston है उनको अगर पीछे जाने से रोकना है तो B पे तुमको 2 F1 जितना force लगाना है पर तुमको 3F1 जितना फोर्स लगाना पढ़ रहा है और D पर तुमको F1 by 2 जितना फोर्स लगाना पढ़ रहा है ऐसा अब्जर हुआ ओके इस अल अब्जर्वेशन से पता चला ओके तो दा प्रेशर अन दे पिस्टों B, C, D तो B पर फोर्स कितना है 2F1, area 2A1 तो प्रेशर इस 2F1 by 2A1, 2, 2 cancel F1 by A1, B पर, C पर फोर्स कितना है 3F1, area 3A1, तो 3, 3 cancel F1 by A1 D पर फोर्स है F1 by 2, area है A1 by 2, यह 2, 2 denominator का cancel F1 by A1 यहने सभी पर प्रेशर F1 by A1, F1 by A1, F1 by A1 आया, लेकिन यह प्रेशर तो A पर प्रेशर था A पर भी तो उतना ही प्रेशर था, था कि नहीं था, तो therefore PA is equal to PB, is equal to PC, is equal to PD समझ मैं, this shows that the applied pressure on A, यानि A पर जितना तुमने प्रेशर अप्लाई किया था, वो सभी जगा गया, B पर भी गया, C पर भी गया, D पर भी गया, is transmitted undiminished on pistons B, C and D as required by Pascal's law, यह हम लोग Pascal's law से प्रूफ किया, इसी को हम लोग Pascal's law कहते है, क्या कहते है, Pascal's law समझ मैं है सबको, कि तुम A पर जितना pressure exert करोगे, force नहीं, pressure exert करोगे, उतना ही pressure हर point पर exert होने वाला है, यह किस ने बोला, Pascal's law, clear with this, सभी ने स्कूल के exhibitions में, वो hydraulic वाली lift, sorry, hydraulic वाली JCB देखी है न, JCB की खुदा ही, है न, सभी को मालू मैं है चीज़, तो hydraulic वाली JCB देखी थी न, वो diet was based on Pascal's law, और Pascal's law यह है, कि एक जगा force apply करोगे, उतना प्रेशर अप्लाइ करोगे, उतना ही pressure दूसरे जगा पर exalt होगा, okay, next, explain the working of hydraulic lift, hydraulic lift, okay, now, तुमने देखा होगा, जब कार का washing center होता है, या कार का servicing center होता है न, वहाँ पे, कार को उपर उठाना पड़ता है, okay, कार को उपर उठाना पड़ता है, अब यह इठनी भारिकार है, उसको तुम crane से उठांगे, तो नश्ट हो जայेγगी, अगर तो तो मस्कोट करेंसे उठांगे, तो फिर उठाना दो उठाना कैसे, वहाँ पे, किसको उसकार को, we use the concept of hydraulic lift कुछ इस तरीके का situation होता है hydraulic lift यह S1 area है यह वाला S1 area यह वाला S2 area है यह piston से A1 area, A2 area उस पर S1 यह piston है यह इदर का piston S2 है इस पर force लगाया देखो S1 पर force लगाया F1 और S2 पर force मिला उपर exult हुआ F2 F1 लगाया F2 मिला All thanks to Pascal law तो देखो है आपे पहला point क्या बोलता है है ना पहला point है A hydraulic lift which is used to lift or support heavy objects such as cars trucks etc works on the basis of Pascal's law hydraulic lift किसको काम में आदे है उठाने में cars और trucks को तो क्या होता है उसमें क्या होता है A tank containing a fluid है ना यह tank है containing a fluid is fitted with two pistons S1 and S2 S1 की खास बात क्या है S1 has smaller area of cross section और S2 की खास बात क्या है S2 has much larger area of cross section A2 अगर A1 है S1 का area of cross section कम है और S2 का बहुत ज़्यादा है कई गुना ज़्यादा है ना इसके आगे का point through out the liquid undiminished to the larger piston S2 यहाँ पे जो pressure P1 exult हुआ P1 का formula क्या बनाया था अपनने force upon area यही pressure इधर भी exult होगा यहाँ से निकल के यहाँ पे exult होगा रूल क्या है कौन सा है क्या यूज क्या हम लोगों होना है Pascal's law ठीक है अब तो इसके वज़े से S2 पे उपर force लगेगा वहाँ पे pressure का formula कैसे देंगे force is equal to pressure into area F2 is equal to P2 into A2 but according to Pascal law जो P1 है वही P2 है same pressure जाएगा तो P1 का formula तो हमको मालूम था P1 is equal to P2 है P1 कितना है F1 by A1 F1 by A1 है ना P1 A2 F1 by A1 into A2 है ना यह A2 इसके नीचे लिखा A2 के नीचे F1 by A1 A1 A2 के नीचे लिखा तो यह आगया ऐसा ठीक है now since A2 is very very greater than A1 therefore F2 is very very greater than F1 है कि नहीं देखो suppose A2 का जो area है 100 cm2 है और A1 का area 1 cm2 है तो therefore A2 by A1 कितना हो गया 100 by 1 याने 100 तो यहां से F2 कितना हो गया 100 x F1 याने तुमने अपलाई किया F1 और दूसरे जगा मिला 100 x F1 याने 100 गुना फोर्स बढ़ गया क्योंकि area जो था A2 वो इसके 100 गुना था 100 x था इसले तुमको जो फोर्स मिला उदर F2 वो भी 100 x मिला समझ में आ रहा कितना इंट्रेस्टिंग चीज इधर तुमने अपलाई किया 10 N और इधर मिला 1000 N आइसा कैसे है कितना इंट्रेस्टिंग चीज दून के निकाला ना पास्कल हमारे लिए पास्कल क्या बोला इधर अपलाई करो कुछ 80 N और इधर पाओ 100, 200, 200, 300, 500, 600 N जितना चाहिए उतना सिर्फ एरिया बरबर रखो इधर एरिया रहेगा उसके प्रपर्शन में इधर तुमको फोर्स उपर मिलेगा समझ में आया क्लियर है सबको इसको नीचे भी लेके जा सकते हो उपर भी लेके जा सकते हो कोई भी अगर गाड़ी रख दी यहां पर है ना यह गाड़ी रख दी कुछ नहीं तुमारी टाकत के ही साब से फोर्स लगा दो 10,15,100 N तो यहां पर मिल जाएंगा तुमको अगर एरिया 100 गुना है तो इधर तुमको 10,000 नीटन ही मिलता डायरिक अगर यह एरिया 100 होना है तो this is 100 cm2 पकड़ लेते हैं 100 m2 और यह 1 m2 तो डारेक 10,000 न्यूटन फोर्स उपर मिलता इससे गाड़ी उपर उठ जाएगी समझ मैं सबको यह एक इसकेप्ट तो यह हो गया है पूरा थेरोटिकल है हमको थेरोटिकल कंशेप्ट ही ध्यान में रखन तो आज का थेरोटिकल कंशेप्ट वाला कंशेप्ट विच इस अप्लिकेशन आफ पास्कल्स लॉइन हाइड्रॉलिक ब्रेक्स तुमने सुनाओगा है यूज होते हैं तुमको पता है है यूज होते हैं जनरली हेवी वहिकल वो जो बड़े चक्के बहुत सारे चक्के वाल बहुत मुश्किल है क्योंकि इतना सारा ट्रक इतना बड़ा ट्रक है इतना सारा लोड उसके उपर वो चल रहा है वह भी अपना 500 के स्पीड से चल रहा है जब उसको ब्रेक मारोगे तो रुखना चीह ना उसने जगा पे और अगर ब्रेक सस्ते वाले रहे तो तूट जाए एतने बड़े ट्रक को रोकने के लिए ब्रेक भितो बाइंने चीचीह ना याने ब्रेक एने क्या है फॉरस है ना भाई ब्रेक एने का ऐसर तो पर्स भी तो दुम dissoci n ब्रहु लगाना पड़े गा बहुत अच्छा फॉर्श लगाना पड़ेगा तो वह पोर्श कहां से आया हम लोगों पूद तो और hydraulic brakes, तो क्या है, इसका concept क्या है, hydraulic brakes का, hydraulic brakes are based on the principle of pascal slope, यह pascal slope based है, okay, it consists of a master cylinder of area of cross section E1, समझ लो, पहला पाट, इसके अदर क्या है, इसके अदर एक बड़ा cylinder है, जिसको हम लोग ने बोला master cylinder, बड़ा एक cylinder है, उसको बोलते है, master cylinder, okay, उसका area किता है, E1, one end of the cylinder, यानि कोंसा master cylinder, is attached to the frictionless airtight piston P, यह उस cylinder का एक end, frictionless airtight piston P को attached है, और दूसरा, the piston is connected to the brake pedal, और वो जो piston है, वो किसको connected है, brake pedal को, जो brake होता है ना, पैरो में जो brake होता है, driver के पैरो में जो brake होता है, पैरो वाली बात चल रहे है, क्योंकि ट्रक में थोड़ी ना, हाथ में ब्रेक होता है, आपने cycle के पैरो में ब्रेक होता है, वो पेडल, ब्रेक पेडल बोलते हैं, वो जो ब्रेक पेडल है, यानि तुम अगले बार जब वो ब्रेक पेडल देखो, तो वो किसको connected है, frictionless airtight piston, जो कि किसको connected है, master cylinder of area of cross section A1, okay, the other end of the master cylinder, क्योंकि यह एक end हो गया, तो दूसरा end कहां connected है, is fitted with the brake fluid या ब्रेक ओल, जो भी फ्लुइड है, पानी जनरली नहीं उस होता है, वो पेडल यूस होता है, and connected through hydraulic tubes, to the slave cylinders, चार slave cylinders होते है, of area of cross section A2, such that A2 is very, very greater than A1, diagram के तुम समझ में आजाएगा, यह बात अच्छे से याद रखना, यह देखो, यह यहापे, diagram है, है ना, यह देखो, यह master cylinder दिख रहे हैं, यह उसका piston है, piston किसको connected है, brake pedal, उसका area कितना है, A1, यहाँ पे oil है, यह पहला tube गया, यह दूसरा tube गया, यह तीसरा tube गया, यह चौथा tube गया, चार cylinder, चार चक्कों को, majorly जो 4 चक्के, अब हर एक के लिए तो नहीं बना सकते है, बना सकते हो, तुम चाहो तो जितने चक्के उनके लिए majorly 4 चक्कों की बात चल रही है, यह fluid common है, यहाँ से fluid यहां तक गया हुआ है, यहां से fluid यहां तक है, यहां से fluid यहां तक है, समझ मैं है, clear है, यह सभी जो slave cylinder है, slave, A2, A2, इसका area A2, इसका area A2, तो चार्ज हो गया, वो slave cylinder हुए, एक जो हुआ, वो main, उसको बोलते है, master cylinder, ठीक है, now, when the brake pedal is applied by small force F1, यह ब्रेक पेडल पर तुमने कैसा force लगाया, F1, बहुत छोटा सा, the piston P of the master cylinder is pushed in the forward direction, वो सामने के direction में हैंगा, the pressure generated is given as P1 is equal to F1 by A1, तुमने क्या exult किया, F1 force exult किया, किस पे brake pedal पे, तुमने तो brake pedal ही मारा न, तुमने थोड़ी न, जाके cylinder घुसाया, इसा cylinder के अंदर लगा दिया, force, तुमने brake pedal अपलाया, brake pedal पे force अपलाया, वो force गया piston को, और वो piston से गया master cylinder को, master cylinder पे pressure कितना exult हुआ, P1 is equal to F1 by A1, ठीक है, as a result, इसके वज़े से क्या होगा, सभी piston move होंगे, किसके, slave cylinder के, also moves in forward direction, वो सब आगे-ागे move करेंगे, so as to maintain the volume of the oil constant, है न, पास कर जोला, सभी यही pressure, the slave piston pushes the friction pads against the rotating disc, अब slave, slave का, जो cylinder का piston है, वो brake pads को connected है, इसको, brake pads को, अब यह ऐसा समनल लो, यह piston है, यह brake pad है, जैसे piston आगे move किया, यह brake pad आगे गया, brake pad किसको जाके चिपका, वो disk करेंगे थी न, disk, जो चक्के की disk करेंगे थी न, उस पर, जैसे वो चक्के की disk पर चिपका, which is connected to the wheel, causing the moving vehicle to stop, वो disk किसको connected है, वो wheel को, वो disk तो समझता है, बाकी तो तुमको मालूमीचे, cycle तो सभी ने चलाई है, वो ऐसे दो, ऐसे चिपक जाते है, वो rim के उपर चक्कर उप जाते है, वैसे ही, यहने सबसे पहले कि तुमने किसको पैर मारा, brake pedal को, brake pedal से piston को, piston से master cylinder, master cylinder से slave cylinder, slave cylinder से piston, और piston से friction pads, friction pads, friction pads से rotating disc, disc से wheel और चक्का, रूख क्या, समझा क्या, clear, brake pedal, piston, master cylinder, slave cylinder, piston, friction pad, rotating disc, wheel, clear, clear, ऐसे दिमाग में picture बना, ओके, यह diagram वही है वापस से, clear with this, सभी को ध्यान में आया, तो अब next क्याएंगा, sorry, यहाटा नहीं बहुत, the force F2 on the slave cylinder is, F2 is equal to pressure, उस पर P1 लगेंगा, into A2, P1 का formula, अभी लिखा हैंगों लोगोंने, सभी ने साथ ही साथ लिखते चलना है, तो F2 कितना रहेंगा, F1 into A2 by A1, अब A2 जो है, that is very, very greater than A1, वो तो last part में भी लिखा था, हैटरलिक लिख में, तो therefore F2 is very, very greater than F1, this shows that a small force applied on the brake pedal, जो तुमने अपलाई किया, तुमने थोड़ी ने इतनी टाकत है, वो इतने बड़े बड़े चको को रुकने की पकड़ के, तुमने तो बहुत ही थोड़ा सा force लगाया, किसके ओपर लगाया, brake pedal पे, वो convert हो गया larger force पे, which slows down और stops a moving vehicle, इस तरीके से, okay, clear with this, तो ये था हमारा आज का topic, next lecture से हम लोग numerical start करेंगे, इसके ओपर के numerical पढ़ेंगे, सभी ने theory लिख लेना है, इन सभी जो आज जो पढ़ाया है, मैंने सबसे पहले Pascal law पढ़ाया, hydraulic lift पढ़ाया, और फिर finally hydraulic brakes पढ़ें, इस सभी का theory अच्छे से रिखना है, और फिर finally हम लोगों को पढ़ना है इसको, है ना, कल हम लोग इसके numerical करेंगे, that's it.